Jai Hind Dosto, आप सबका Sleepy Classes में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज है th मई और आज के एडिटोरियल डिस्कशन में हम तीन रेलेवेंट एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो शुरू करेंगे एक आर्टिकल से। आज न्यूज़पेपर्स में बहुत कवरेज रही है, जो भी न्यूज़पेपर आप उठा के देखेंगे सेडिशन के कानून के ऊपर। तो दोस्तों ये जो आर्टिकल है अ स्मॉल विन जो Indian Express में आया है, ये आपका judicial reforms, judicial governance, polity governance, polity and governance से रिलेटेड है, जी एस टू में से। अब दोस्तों देखिए सेडिशन के बारे जैसे हम जानते हैं कि ये प्री इंडिपेंडेंस लॉ है, अंग्रेज़ों के टाइम का कॉलोनियल लॉ है। तो अब बहुत बारी, बहुत बारी जो हमारे present chief justice of India हैं एन वी रमन, उन्होंने बहुत बारी इस बात का जिक्र करा है कि क्या सेडिशन के कानून को अब वो समय नहीं आ चुका कि हम अबॉलिश कर दें। अगर हम 21वीं सदी की बात करते हैं, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंडिया की बात करते हैं, न्यू इंडिया की बात करते हैं, तो क्या ये कानून हम आगे कैरी फॉरवर्ड करें, क्या ये बात सही है? दोस्तों इसके बारे में हम बात करेंगे सेडिशन के कानून के ऊपर। अभी देखिए सेडिशन का कानून अबॉलिश नहीं करा, लेकिन इसके इस्तेमाल के ऊपर, इसके, इसकी इंप्लीमेंटेशन के ऊपर, ताकि ये लागू ना हो सके, उसके ऊपर अभी रोक लगा दी गई है। फिर बात करेंगे दोस्तों बिबेक देबरॉय ने एक आर्टिकल लिखा है Indian Express में, पुलिस रिफॉर्म से रिलेटेड है, the good cop, G S three का टॉपिक बनता है ये। और दोस्तों अंत में बात करेंगे टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी के बारे। तो ये आर्टिकल हिंदू में आया है। अब अमेरिका में बहुत बड़ी डिबेट चल रही है रो वर्सेस वेड, आपने I am sure ये चीज़ें न्यूज़ में पढ़ी होंगी, आप फॉलो कर रहे होंगे। तो टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी की बात करें, क्या अपनी प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करना, टर्मिनेट करना, क्या ये एक औरत का अधिकार होना चाहिए, लीगल राइट होना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। बाकी दोस्तों जैसे आपको पता है 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ये जो सीरीज़ है हमारी यूट्यूब पे चल रही है, मंडे टू सैटरडे दोपहर को 12 बजे ये लाइव टेलीकास्ट हुआ करेगा। तो दोस्तों अगर मैं आपको शेड्यूल, वैसे तो आप चाहें तो शेड्यूल वेबसाइट पे जाके तो आप वहाँ पे डाउनलोड्स में जाके चेक भी कर सकते हैं हर एक सब्जेक्ट। जैसे आज अ, अरविंद सर ने जो इकॉनमी पढ़ाते हैं उन्होंने आज 12 बजे लेक्चर लिया था 50 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। तो ये एवरी डे डिफरेंट डिफरेंट जो फैकल्टीज़ हैं वो ये लेक्चर्स लेते रहेंगे अपना। तो जैसे ज्योग्राफी हो चुका है, साइंस एंड टेक हो चुका है, पॉलिटी हो चुका है, इंडियन इकॉनमी हो चुका है, कल एनवायरनमेंट का होगा तो मनमीत मैम एनवायरनमेंट का लेंगे और सैटरडे को हिस्ट्री का होगा, कंवल सर हिस्ट्री का लेंगे। तो उसी तरह से ये वीक 2 का शेड्यूल है, ये वीक 3 का शेड्यूल है। और दोस्तों प्रीलिम्स पास में है तो हमारी पूरी कोशिश है कि आपके लिए बहुत बेहतरीन कंटेंट लेके आते रहें, ताकि आपकी जो तैयारी है वो थोड़ी स्ट्रीमलाइन हो। ठीक है, इस वक्त बहुत ज़रूरी है कि हम एमसीक्यूज़ भी प्रैक्टिस करें। तो दोस्तों एमसीक्यूज़ की जो सीरीज़ है, मैराथन सीरीज़ है, ये हर संडे हम लेके आते रहे हैं। तो दोस्तों इस संडे को फिफ्टींथ मई को, अ, गुलमेहक मैम है जो हम पॉलिटी पढ़ाते हैं, तो पॉलिटी के पी वाई क्यूज़ का मैराथन डिस्कशन होगा। तो दोस्तों आप चाहे तो हमारे ऑफिस भी आ सकते हैं। अगर आप देखिए, अगर आप ट्राई सिटी में रहते हैं, इतनी दूर से आने की जरूरत नहीं, बट अगर आप चंडीगढ़, पंचकूला, मोहाली में कहीं रहते हैं तो आप आ सकते हैं। अदरवाइज 10 बजे, सुबह 10 बजे यूट्यूब पे लाइव टेलीकास्ट होगा। चलिए शुरू करते हैं। So a small win, Chitranshul Sinha. देखिए अब यहाँ पे बात करेगी ये सुप्रीम कोर्ट चाहते हैं, देखिए dissent is a very essential part of democracy, ये बात हम अच्छी तरह से समझते हैं। अब सरकार की कोई पॉलिसी है, चाहे वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, चाहे वो पॉपुलेशन पॉलिसी है, चाहे वो कोई भी पॉलिसी हो, you have the right to agree or disagree and you have to respect the right of the people who are disagreeing to a certain policy of the government. लेकिन ये कह देना, क्योंकि आज के टाइम पे सोशल मीडिया वॉरियर्स होते हैं, आज के टाइम पे न्यूज़ चैनल पे, बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल्स पे रात को 9 बजे डिबेट्स आती हैं, लोगों को लेबल कर दिया जाता है कि वो एंटी इंडियंस हैं, कि उनको पाकिस्तान जाना चाहिए, वो मीट लवर्स हैं, खान मार्केट गैंग है, टुकड़े टुकड़े गैंग हैं, स्टूडेंट्स हों, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हों, जर्नलिस्ट हों, उनको जेल में डाल दिया जाता है। तो सेक्शन 124 जो कि जो हम सेडिशन की जो बात कर रहे हैं, इस कानून के इंप्लीमेंटेशन के ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट ने इफेक्टिवली सस्पेंड करा है the operation of sedition law until जब तक सुप्रीम कोर्ट आगे इसको लेके गाइडलाइंस नहीं बताते हैं। ठीक है, पिछले एक साल से ये जो डिबेट है सुप्रीम कोर्ट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में चल रहा था। देखिए, कोई भी सरकार नहीं चाहेगी, चाहे वो अभी रूलिंग पार्टी हो, चाहे वो पहले कोई पास में कोई और पार्टी हो, कोई भी सरकार नहीं चाहती कि सेडिशन के लॉ को हम आ, बिल्कुल अबॉलिश कर दें, बिकॉज पॉलिटिकल वेंडेटा की बात आ जाती है, पॉलिटिकल रिवेंज लेना हो, आपने आपकी जो आइडियोलॉजी से लोग नहीं मिलते जो उनको जेल में डालना हो, तो बहुत कन्वीनियंट होता है ये लॉ को यूज़ करना, और हर एक सरकार करती आई है। कोई इसमें ये नहीं कि आज पहली बार ये सेडिशन को लेकर हम प्रॉब्लम देख रहे हैं, पहले भी बहुत हो चुका है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो प्रिंसिपल लाइन ऑफ चैलेंज जो यहाँ पे इस कानून, इस सेडिशन को लेके आती है, वो है जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, जो Kedarnath Singh versus state of Bihar 1962। आज ये मौका आ चुका है कि 60 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट को अपनी ही एक जजमेंट को रिवाइज करना पड़ रहा है। तो अब ये सात एक सेवन जजेस बेंच बैठेगा, कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बैठेगा, जो कि इसी जजमेंट को फिर से रिविजिट करेगा। जब ये जजमेंट रखी गई थी सामने 1962 में, तो फाइव जज बेंच बैठा था। उसमें ये बात सामने आई थी कि देखो सेडिशन कब लागू होगा, सेडिशन तब लागू होगा जब किसी भी किस्म का भड़काऊ भाषण। अब देखिए सेडिशन की अगर हम बात करें तो महात्मा गांधी को भी सेडिशन के केस में जेल में डाला गया था, बाल गंगाधर तिलक को भी डाला गया था। तो बाल गंगाधर तिलक की बात करें, उनकी वो जो हमने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी है ना, तो मॉडर्न हिस्ट्री में आपने बाल गंगाधर तिलक के बारे में पढ़ा होगा कि उनकी जो वीकली पब्लिकेशन थी केसरी, अब उसमें उन्होंने बातें लिखी थी। अब उसमें वो बातें लिख रहे हैं नेशनलिज्म को अराउज करने के लिए, लोगों को अवेयर करने के लिए कि ब्रिटिशर्स कैसे हमको उस टाइम पे इकोनॉमिकली एक्सप्लॉइट कर रहे थे। लेकिन अंग्रेजों का ये कहना कि जी बाल गंगाधर तिलक लोगों को भड़का रहे हैं, ये इंसाइट कर रहे हैं, हेट स्पीच इंसाइट कर रहे हैं against the government of that time. तो ये अब यहाँ पे अब जो केदारनाथ सिंह जो केस था, केदारनाथ सिंह केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने 1962 में, चलो भारत तो आज़ाद हो गया था 1947 में, लेकिन 1962 में आज़ाद भारत की अगर हम बात करें, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, उसी लाइन पे स्टिक रहा सुप्रीम कोर्ट कि देखिए कोई भी स्पीच हो, ठीक है, कुछ भी आपने ऐसा भड़काऊ भाषण दिया है, कोई आपने ऐसी बातें लिखी हैं, इन्फ्लेमेटरी स्पीच है, कुछ आपने ऐसा लिखा है जिसको पढ़ के लोग बहुत भड़क सकते हैं, ठीक है, स्पेशली ऐसी कोई चीज़ लिखी हो against the government of India, तो उस व्यक्ति के ऊपर या उस संस्था के ऊपर या उस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर सेडिशन का कानून लगाया जाएगा। लेकिन हम देखते आ रहे हैं, देखिए अगर हम सेडिशन की बात करें या यूआपा की भी बात करें या मिसयूज ऑफ एनएसए एक्ट की भी बात करें, तो बहुत सारे यंगस्टर्स को, स्टूडेंट एक्टिविस्ट को, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट को, जर्नलिस्ट को, ठीक है, कार्टून जो जो लोग कार्टून्स बनाते हैं, मीम्स बनाते हैं, उनको इस कानून के चलते जेल में डाला जाता है। ठीक है, सो ये अब आपके सामने है। कन्हैया कुमार की बात करें, शर्जील इमाम की बात करें, दिशा रवि की बात करें, ठीक है, तो ये सब हमने न्यूज़ में भी बहुत बार पढ़ा है। सेक्शन 124 ऑफ द आईपीसी ये क्या कहता है? Section 124 A of the Indian Penal Code ये कहता है कि जो भी व्यक्ति अपने शब्दों के द्वारा, चाहे वो बोल के चाहे वो लिख के, और बाय साइंस और बाय विजिबल रिप्रेजेंटेशन और अदरवाइज अगर वो कोशिश करेगा, ठीक है, कि कैसे आप हेट्रेड लेके आ रहे हैं, कंटेम्प्ट लेके आ रहे हैं अगेंस्ट, और डिसअफेक्शन, आप डिसअफेक्शन प्रमोट करना चाहते हैं, डिसहार्मनी प्रमोट करना चाहते हैं against the government of India, तो उसको पनिश किया जाएगा इस कानून के चलते। नाउ केदारनाथ टेस्ट की यहां पे बात आती है। देखिए जो सिग्निफिकेंट लीगल क्वेश्चन है of the law before the Supreme Court वो ये है कि जो रूलिंग थी 1962 की Kedarnath Singh versus Union of India के, क्या वो करेक्टली डिसाइड की गई थी? अब ये कौन तय करेगा, who will decide कि जो इंसाइटमेंट टू स्पीच है या जो इंसाइटमेंट टू हेट्रेड है, what is the yardstick for that incitement to hatred. अब अगर आज आप कहते हैं, देखिए अगर आज ऑब्वियसली आप अगर एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे प्रधानमंत्री जी को, प्रेसिडेंट को ऐसे अब्यूज करेंगे तो वो बात तो सही नहीं है, ठीक है, वो बात तो बहुत गलत है। तो ऐसे किसी भी, चाहे प्रधानमंत्री हो चाहे कोई भी हो, आपको ऐसे अब्यूज तो नहीं, आप डेमोक्रेसी है, ठीक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, बट डजंट मीन कि आप उनको अब्यूज करना शुरू कर दें। हाँ, लेकिन अगर आपको कोई पॉलिसी नहीं पसंद, <clears throat> for example citizenship amendment act की हम बात करें, या अगर आपको कोई भी ऐसी पॉलिसी हो, whatever it is, whatever the case might be, अगर आपको कोई पॉलिसी नहीं पसंद है, उसको लेकर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अपने व्यूज प्रकट कर रहे हैं, और ये दिखाया जाए कि जी ये जो है ये तो लोगों में, लोगों को भड़का रहे हैं, भड़काऊ भाषण दे रहे हैं, ये तो इंसाइट कर रहे हैं for violence, calling for a violence against the government of India, ठीक है, तो फिर वहां पे तो ठीक है आपको पनिश करा जाएगा, लेकिन यहां पे ये तय करना कि what is the yardstick of inciting to violence, वो क्या चीज है, ये कौन तय करेगा, ये सुप्रीम कोर्ट ही तय कर सकता है, ठीक है। तो केदारनाथ सिंह रूलिंग जो थी, this upheld the constitutionality of the section 124A, ठीक है। अब ये जो करेक्टनेस ऑफ that verdict है, अब इसको यहां पे रिविजिट किया जाएगा कि जो यहां पे बात करी गई थी क्या वो यार्डस्टिक आज भी लागू हो सकता है, क्योंकि अगर कानून अबॉलिश करना है तो इस चीज को रिविजिट करना बहुत जरूरी है। सरकार ने क्या बोला, देखिए सरकार ने पहली बात तो सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिटन फॉर्म में नहीं लेकिन शुरू में ओरली अग्री करा कि भाई ठीक है कि जो लॉ है, जो सेडिशन का कानून है, बिल्कुल ठीक है, जैसे चलता आ रहा है बिल्कुल सही है, कोई ऐसी बात नहीं है। हालांकि सरकार के खुद के जो अटर्नी जनरल हैं, अगर के के वेणुगोपाल की हम बात करें, वो खुद ये चाहते हैं कि सेडिशन के लॉ को अबॉलिश कर देना चाहिए। तो सरकार ने यहाँ पे ये बोला, चलो सरकार को टाइम दिया गया, देखिए पिछले एक साल से ये मुद्दा चलता आ रहा है, सरकार को टाइम दिया गया, सरकार अप्रैल, सो अप्रैल, अप्रैल तक सरकार को टाइम दिया गया था, तो अप्रैल तक सरकार कोई रिस्पॉन्स नहीं कर पाई। अभी सरकार ने कल एक प्रस्ताव रखा, चलो बीच में एक एफिडेविट भी साइन करवाया, एफिडेविट भी डाला, तो सरकार ने फिर कल एक प्रस्ताव रखा, वो ये कहा कि चलो कोई बात नहीं, ये जो कानून है इस कानून को ऐसे रहने देते हैं, हाँ लेकिन ये करते हैं कि सेडिशन केस कहाँ पे फाइल होना है कहाँ पे नहीं होना, इसका जो फैसला है ना ये एसपी के ऊपर, एक एसपी रैंक ऑफिसर के ऊपर छोड़ देते हैं कि वो तय करेगा कि हाँ भी इस, अगर इस बंदे को मैंने जेल में डाला है या इस बंदे के ऊपर मैंने धारा 124 लगाई है तो क्या वो जस्टिफाइड है कि नहीं है। तो अब यहां पे लेकिन अब लेकिन ये जो जस्टिफिकेशन होगी जो कि एसपी रैंक ऑफिसर डालेगा, that itself will be open to judicial review. तो कौन इस बात पे पंगा लेना चाहेगा?
ठीक है, देखिए एसपी रैंक का ऑफिसर हो, वो इस बात में क्यों इन्वॉल्व होना चाहेगा? अगर कल को अगर वो किसी को सेडिशन के केस में डाल देता है, जेल में डाल देता है, और कल को उस चीज़ की जुडिशियल रिव्यू होती है, उसकी जुडिशियल इंक्वायरी खुलती है और पता लगता है कि इस पर सेडिशन का केस लागू नहीं होता था, तो उसकी नौकरी खतरे में होगी जो एसपी रैंक ऑफिसर है। तो ये जो सुझाव दिया गया सरकार के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने रिक्वेस्ट किया कि भाई अभी मेरी बात सुनो, अभी जो स्टेट गवर्नमेंट्स है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स अभी कुछ टाइम के लिए ना, अभी नई एफ आई आर आपने रजिस्टर नहीं करनी है सेडिशन के कानून को लेकर। सेडिशन का लॉ जब तक हम तय नहीं करते हैं, जब तक जब तक एक सात जज का बेंच नहीं बैठता पुरानी जजमेंट को रिविजिट करने के लिए, तब तक सेडिशन के लॉ को आप फ्रीज कर दो, इसको अभी सस्पेंड कर दो, अबॉलिश नहीं किया। ठीक है, लेकिन यहां पे फिर एक और बात सामने आती है कि ये जो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने कल रखा है, <clears throat> it is clear that the order does not have any effect on the absolute say, यानी कि द ऑर्डर स्टेट्स कि अगर कोई फ्रेश, वैसे तो एक तरफ देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बात बोली है <clears throat> एक्सक्यूज मी कि केस रजिस्टर नहीं करना, लेकिन अगर, तो यहां पे एक और अगर वाली बात आ जाती है ना, if and buts वाली बात आ जाती है कि अगर फ्रेश केस को रजिस्टर हुआ भी है तो अक्यूज्ड के पास राइट होगा, लिबर्टी होगी कि वो अप्रोप्रिएट कोर्ट्स के पास अप्रोच कर सकता है। तो ये फिर ओपन एंडेड जजमेंट होगी, यहाँ पे क्लोज्ड एंडेड, ये फिर ओपन एंडेड आर्ग्यूमेंट हुआ, क्लोज एंडेड आर्ग्यूमेंट नहीं हुआ। तो यहाँ पे कॉलमिस्ट अपील कर रहे हैं कि जल्द से जल्द, जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है वो अपील कर रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके इस कानून को अबॉलिश किया जाए और जो सेवन जज बेंच है जो कि रिविजिट करेगा अपनी ही पुरानी जजमेंट को जो साठ साल पहले दी गई थी, वो बहुत जरूरी है कि इसको रिविजिट करके एक प्रोग्रेसिव दिशा में हम चलें ताकि इसको अबॉलिश कर सकें। ठीक है, अब यहाँ पे एक और जो बात है, the devil lies in the detail जिसको हम कहते हैं, so read between the lines. Supreme Court ने यह भी फैसला सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर छोड़ दिया है, डिस्क्रिशन उनको दे दी है कि भाई आप तय करिए, अगर आपके पास ऐसे केस आते हैं, अगर आपके पास कोई, अगर मान लीजिए कोई कन्विक्ट है जो आता है जिसके ऊपर सेडिशन का केस लगाया गया है, तो ये अब आप तय करिए, आपकी डिस्क्रिशन है कि उसके ऊपर सेडिशन का केस लागू होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। अगर किसी को इस, इस ऑर्डर देने के बाद भी, जो कल ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, इस ऑर्डर देने के बाद भी अगर किसी को सेडिशन में फाइल किया जाता है सेडिशन के केस में, तो ये आपके ऊपर है कि आप तय कर सकते हैं कि सेडिशन का केस उस पर लागू होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो ये क्या बात बनी, ये तो फिर बहुत कंफ्यूजिंग बात होगी यहाँ पे। ठीक है, तो इस करके यहाँ पे क्या है, ये जो ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने कल दिया है ना, this leaves the room open to the state and the central government कि वो अभी भी जो केसेस हैं वो फाइल कर सकते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने बात बोली कि अभी इस लॉ के ऊपर आप फ्री, अभी फ्रीज कर दो, अभी सस्पेंड कर दो, लेकिन उसके बावजूद भी जो टेंडेंसी है सेंट्रल गवर्नमेंट की या स्टेट गवर्नमेंट की, हो सकता है कि वो सेडिशन के केस सिटीजन्स के ऊपर लगाते रहे। चलिए, तो यहाँ पे महात्मा गांधी के जो व्यूज हैं सेडिशन के ऊपर वो भी जानने बहुत जरूरी है। तो कल को आपको सेडिशन के ऊपर, डेमोक्रेसी के ऊपर ऐसे लिखना हो या इस थीम रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन आता है तो वहां पे आप ये कोट भी वहां पे जरूर लिख के आ सकते हैं। Views of Mahatma Gandhi, the law may not be used to manufacture affection under pain of penal sanction. क्योंकि बात यहां पे ये होती है ना कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर डिसअफेक्शन प्रमोट करने की कोशिश करेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के टुवर्ड्स, चलो अभी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, लेकिन उस वक्त तो ब्रिटिश इंडिया की बात थी, तो महात्मा गांधी कहते हैं कि ऐसे धक्के से तो नहीं प्यार हो सकता ना स्टेट के साथ, सरकार के साथ। अब ऑब्वियसली बात है, अब इतना टॉर्च, अगर हम, हमने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी है, इंडिपेंडेंस स्ट्रगल हमने पढ़ी है, तो महात्मा गांधी का ये कहना बिल्कुल सही है। ऐसे कैसे उस टाइम पे हम प्यार कर सकते थे ब्रिटिश इंडिया को, इतनी क्रूअल पॉलिसीज थी, इतनी सप्रेसिव पॉलिसीज थी।
<clears throat> तो उसके चलते महात्मा गांधी ने कहा कि ऐसे ज़बरदस्ती आप कहो कि जी आप अफेक्शनेट हो जाओ स्टेट के टुवर्ड्स, गवर्नमेंट के टुवर्ड्स, ये बात पॉसिबल नहीं है कि जस्ट बिकॉज अगर आप नहीं होगे तो आपके ऊपर सेडिशन का कानून लगा दिया जाएगा। तो ये महात्मा गांधी ने कैटेगोरिकली इस बात को रिजेक्ट किया था। तो अब इट्स हाई टाइम, देखिए अब सौ साल हो चुके हैं, सौ साल से भी ज़्यादा की पुरानी बात है, एटीन नाइन्टीज़ की बात है जब बाल गंगाधर तिलक के ऊपर भी जब सेडिशन का कानून लगाया गया था। तो now twenty first century India demands progressive vision, progressive laws, तो इसको हटाना will be in the larger interest of the people. So चलिए दोस्तों, बाकी कंटिन्यू करने से पहले आपको थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। तो सोशियोलॉजी ऑप्शनल की अगर हम बात करें, अगर आप सोशियोलॉजी ऑप्शनल दोस्तों, अगर आप सोशियोलॉजी ऑप्शनल आपके पास है या अगर आप अगले साल पहला अटेम्प्ट लिखना चाहते हैं सोशियोलॉजी ऑप्शनल के साथ, तो सोशियोलॉजी की जो हमारे मेंटर हैं शेखर सर, तो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज हैं, इन कोर्सेज के बारे में आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पे ले सकते हैं। अगर आपने इन कोर्सेज के बारे में इन्फॉर्मेशन लेके कोई और असिस्टेंस लेनी है तो आप दिए गए नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। तो ये कुछ फीचर्स हैं हमारे सोशियोलॉजी के कोर्स के। तो दोस्तों आप जब पीडीएफ डाउनलोड करेंगे इसके बारे में आप देख लेना, अगर आपको ठीक लगे तो do avail this course as well. चलिए <clears throat> आगे कंटिन्यू करेंगे। The good cop written by Bibek Debroy. अब पहले तो ये समझ लें पुलिस रिफॉर्म्स की बात हो रही है। देखिए पुलिस रिफॉर्म से रिलेटेड बहुत सारी कमिटीज बनाई गई हैं, कितने सालों से पुलिस रिफॉर्म की बात करते हैं, है ना। Prakash Singh versus Union of India की अगर हम बात करें, देखिए कितने कितने समय से दो हज़ार छह से सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी थी, जो कि स्टेट पुलिस फोर्सेस को जो नाट करनी थी, अभी भी ऑल ओवर द कंट्री हर एक स्टेट ने वो गाइडलाइंस इनकॉर्पोरेट नहीं करी हैं। So from from time to time बहुत सारी कमिटीज़ रह चुकी हैं। इन कमिटीज़ के बारे में आप कोट भी कर सकते हैं। अगर आप पुलिस रिफॉर्म से रिलेटेड कोई आप अगर आप कोई आंसर लिख रहे हैं, कोई ऐसे लिख रहे हैं, तो जैसे नेशनल पुलिस कमीशन है, रिबेरियो कमेटी है, पद्मनभ्या कमेटी है, मलीमत कमेटी है, सेकंड एआरसी है। सबसे ज़रूरी है यहाँ पे जो प्रकाश सिंह का केस आता है, Prakash Singh versus Union of India. तो कुछ गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार छह में दो हज़ार छह में कुछ गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में सामने रखी थी। तो फॉर एग्जांपल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि establishing a state security commission, then एक फिक्स टेन्योर होना चाहिए दो साल का फॉर द डीजीपी, बिकॉज देखा जाता है कि पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत रहता है। अब खास करके इलेक्शंस के बाद कोई नई सरकार आती है तो वो डीजी को भी बदल देते हैं, पूरे पुलिस में ट्रांसफर्स हो जाती हैं, चाहे एसएसपी लेवल की बात करें, डीएसपी लेवल की बात करें, ये बहुत कॉमन कल्चर है, है ना, हर एक स्टेट में होता ही है, ठीक है, पंजाब हो, तमिलनाडु हो, वेस्ट बंगाल हो, हर एक स्टेट में देखने को मिलता ही है। तो ये पॉलिटिकल इंटरफेरेंस ना हो। उसी तरह से दो साल का टर्म <clears throat> एस एच ओज के लिए और एस पीज़ के लिए एक पुलिस एस्टैब्लिशमेंट बोर्ड होना चाहिए, पुलिस कंप्लेंट अथॉरिटी होनी चाहिए, लिमिट लिमिटेड पॉलिटिकल कंट्रोल होना चाहिए। लेकिन ये सब ये तो सब एक बातें हैं, बहुत आइडियलिस्टिक बातें, रिटर्न बातें, इसको अप्लाई कौन कर रहा है? तो आइए यहाँ पे देखते हैं कि हम कितना आगे तक आ चुके हैं। तो जुलाई दो हज़ार पंद्रह के हिसाब से एज पर इंफॉर्मेशन अवेलेबल पंद्रह स्टेट्स ने ये जो गाइडलाइंस थी उन्होंने अपने स्टेट पुलिस एक्ट में इनकॉर्पोरेट कर ली थी, और उसके बाद दो और स्टेट्स गुजरात और कर्नाटका ने भी, तो लगभग आज के टाइम पे सत्रह स्टेट्स हैं। आज के टाइम पे टोटल सेवनटीन स्टेट्स हैं जिन्होंने ये गाइडलाइंस जो हैं, जो दो हज़ार छह में सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइंस दी थी Prakash Singh versus Union of India, वो इनकॉर्पोरेट करी हैं। दो हज़ार उन्नीस में केंद्र सरकार ने रिव्यू करा मॉडल पुलिस एक्ट दो हज़ार छह, और यहाँ पे कोई और सुधार लेके आए जा सकते हैं, कुछ और यहाँ पे प्रोविजंस डाले जा सकते हैं, उसकी यहाँ पे बातचीत करके देखी।
तो यहाँ पे पुलिस की बात करें तो पुलिस जैसे कि आप जानते हैं एक स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है, ठीक है। पुलिस एक स्टेट सब्जेक्ट है, ये list two of the seven schedule में आता है। अब देखिए, अब सेवन शेड्यूल में आपकी स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है। अब कहीं ना कहीं पुलिस की बात करें, क्राइम की बात करें, तो यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और आपकी कॉन्करेंट लिस्ट तीनों में इनकी बात आती है। तो union list mentions the armed forces of the union, ठीक है, सीबीआई हो गया, and some reasons for preventive detention. State list की अगर हम बात करें तो वहाँ पे पब्लिक ऑर्डर और पुलिस की बात आती है। कॉन्करेंट लिस्ट की बात करें वहाँ पे क्रिमिनल लॉ एंड प्रोसीजर आता है, and again some reasons for preventive detection detention. तो अब यहाँ पे डाइकॉटमी, यहाँ पे कंफ्यूजन आ जाती है। तो 2016 में डाइकॉटमी, देखिए स्टेट एक, देखिए पुलिस जो है, लॉ एंड ऑर्डर जो है, एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे कंफ्यूजन आ जाती है because union list, concurrent list और स्टेट लिस्ट तीनों में कहीं ना कहीं पुलिस का जिक्र हो रहा है। तो 2016 में नीति आयोग ने एक पेपर पब्लिश करा और वहां पे एक सजेशन दिया कि क्यों ना हम आ, अगर पुलिस की अगर हम बात कर रहे हैं, स्टेट लिस्ट की जगह इसको कॉन्करेंट लिस्ट में मूव कर दें, क्या ये फैसला सही होगा, है ना। अब लेकिन यहाँ पे अब ये नीति आयोग ने सजेशन दिया था 2016 में, लेकिन कुछ साल पहले the Vidhi centre for legal studies for legal policy, उन्होंने एक स्टडी करी और उन्होंने एनालिसिस करके ये पता करा कि जो सेवन शेड्यूल है, seven schedule and recommended the retention of the police in the state list. तो इस इंस्टीट्यूट ने भी ये कहा कि अगर पुलिस की बात करें, पुलिस को स्टेट लिस्ट में होना बहुत जरूरी है, कि अगर पुलिस को आप कॉन्करेंट लिस्ट में डाल देते हैं so that would not be good, वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात आ जाती है, ठीक है, तो that that would not be good for federalism because states को लगेगा उनकी ऑटोनॉमी उनके हाथ से छीनी जा रही है, ठीक है। Now any isolated movement of an entry from a state list to a concurrent list और to union list, this will not be seen good, this will be seen as hampering the rights of the states. तो कंप्लीट ओवरहॉल करना, पुलिस रिफॉर्म्स की बात हो रही है तो पुलिस रिफॉर्म्स में ये सजेशन देना कि भी पुलिस एज अ सब्जेक्ट जो कि स्टेट लिस्ट में आता है उसको कॉन्करेंट लिस्ट में डाल दो, वो बात सही नहीं रहेगी। कंप्लीट ओवरऑल करना इस सब्जेक्ट का सही बात नहीं रहेगी। तो this is not a good idea of having effective police reforms, ठीक है। स्टेट्स को अपनी एफिशिएंसी मेंटेन करनी बहुत जरूरी है, स्टेट्स कॉम्पिटेंट है अपने पुलिस को हैंडल करने के लिए, मैनेज करने के लिए। ये कहना कि पुलिस को कॉन्करेंट लिस्ट में डाल के या स्टेट पुलिस को, स्टेट पुलिस का जो कंट्रोल है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में ज़्यादा हो, उसके कारण पुलिस ज़्यादा बेटर हो जाएगी, ये बात सही नहीं होगा। चलिए उसके बाद लास्ट एडिटोरियल दोस्तों आज का, still a long way for termination as an unconditional right. तो देखिए यूएसए में बहुत बड़ी डिबेट चल रही है रो वर्सेस वेड की, अबॉर्शन की बात चल रही है, टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी की बात चल रही है। तो बहुत जरूरी है यहाँ पे हम यहाँ पे ये समझे कि medical terminancy medical termination of pregnancy act MTP 1971, देखिए वैसे तो बहुत क्रिमिनल है, वैसे तो देखिए अगर हम इंडियन पीनल कोड की बात करें या वॉलंटरली अगर कोई औरत है जो प्रेग्नेंट है, आप उनको उनकी प्रेगनेंसी नहीं होने दे रहे हैं, ठीक है, या आप ज़बरदस्ती उनका अबॉर्शन करवाना चाह रहे हैं, तो वो एक क्राइम है, वो बहुत बड़ा क्राइम है। औरत की अपनी विल होना बहुत ज़रूरी है, उनका अपना उन, उनका अपना इंटेंशन होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो प्रेग्नेंट होना चाहते हैं तो वो उनका अपना राइट है, लेकिन आप ज़बरदस्ती अगर कोई औरत प्रेग्नेंट है और आप उनको ये डिलीवरी नहीं होने दे रहे हैं तो वो बात गलत है। तो यहाँ पर हमारे पास medical termination of pregnancy act आ जाता है। अब ये जो लॉ है ये एक्सेप्शन है to the IPC provision given over here. ये जो आईपीसी प्रोविजन यहाँ पे डिस्कस करा है, because इस कानून के अंदर कुछ ऐसी कंडीशंस हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जहां पे टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी हो सकती है अगर कुछ सर्टन गाइडलाइंस के चलते, कुछ सर्टन कंडीशंस के चलते, ठीक है। अब वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं? Now when can the medical termination of pregnancy be access? तो पहली बात, अगर तो प्रेगनेंसी कंटिन्यू करने के लिए किसी किस्म का रिस्क होगा औरत की लाइफ को, हो सकता है उनकी फिजिकल हेल्थ को या मेंटल हेल्थ को, तो वो चाहें तो अपनी जो प्रेगनेंसी है वो टर्मिनेट कर सकते हैं। या अगर जो प्रेगनेंसी है that is the result of a rape, rape committed against her और failure of contraceptive used और failure of contraceptive used by the pregnant woman, यानी कि अभी वो uh, बच्चा नहीं चाहते थे बट because उन्होंने कॉन्ट्रासेप्टिव नहीं यूज़ करा तो इस करके वो प्रेग्नेंट हो गए थे, तो अगर इस तरह की कंडीशन है तो भी वो चाहें तो अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर सकते हैं। लेकिन एक बात समझनी बहुत ज़रूरी है, ये जो कंडीशंस है ना टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी की, ये ठीक है उनकी चलो कंडीशंस यहाँ पे दे दी हैं, लेकिन medical opinion of the medical practitioner, doctor का जो मेडिकल ओपिनियन है वो होना साथ में बहुत ज़रूरी है। तो ये एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट है इस एक्ट के चलते, ठीक है। या मान लीजिए, अब देखिए, अब अगर रेप हुआ है या फेलियर ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव यूज, यानी कि pregnancies because of the failure of contraceptive use, उसके चलते देखिए बहुत एक एक, एक मेंटल डिस्टर्बेंस भी रहता है, ठीक है, एंग्विश रहता है, गुस्सा रहता है, फ्रस्ट्रेशन रहता है, तो वो एक सही मेंटल हेल्थ में नहीं होगा कि वो अपनी प्रेगनेंसी को आगे आगे फॉरवर्ड आगे कैरी ऑन करें, ठीक है। और एक और कंडीशन है कि अगर तो बच्चा जो है, the child being born would suffer from any serious physical और मेंटल अबनॉर्मेलिटी, तो भी जो आपकी प्रेगनेंसी है उसको आप टर्मिनेट कर सकते हैं। नाउ अब गेस्टेशन एज ऑफ प्रेगनेंसी की बात करें तो अगर तो अगर तो 24 हफ्ते के बियॉन्ड अगर आपने अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि मेडिकल ओपिनियन आना चाहिए from the medical board which is set up in each state and as per the law. तो ये बहुत ज़रूरी है अगर 24 हफ्ते के बाद किसी कारण के आप अगर अपनी प्रेगनेंसी को अगर आप टर्मिनेट करना चाहते हैं। और कोई भी termination of pregnancy that can not be done at the absence of the consent of the pregnant person, उनका कंसेंट होना, सिग्नेचर होना बहुत ज़रूरी है, चाहे उनकी जो मर्जी एज है, चाहे उनकी जैसी भी मेंटल हेल्थ है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे बात आ जाती है कि भाई औरत की जो प्रेग्नेंट औरत है, अगर मान लीजिए उस प्रेगनेंसी के दौरान कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशन आ जाती है जहाँ पे उनकी ज़िंदगी को, उनकी लाइफ को बहुत खतरा है, तो उनकी लाइफ बचाना जो है वो प्रायोरिटी रहेगी डॉक्टर के लिए, प्रेगनेंसी तब वहाँ पे टर्मिनेट की जा सकती है। So saving the life of the woman becomes the priority. Now but ये कहना, चलो ये तो हमने बातें पढ़ ली, हमारे कानून में चलो प्रोविजंस हैं कि चलो अगर हम चाहें तो प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर सकते हैं, लेकिन औरत का खुद का अधिकार होना कि भाई वो जब अपनी अबॉर्शन कराना चाहते हैं वो लीगलाइज्ड एक तरीके से करा सकते हैं, यानी कि उनको एमटीपी के ऊपर, medical termination of pregnancy act के ऊपर रिलाई नहीं करना चाहिए, ठीक है। देखिए हमने तो लीगलाइज कर दिया access to abortion under the MTP act, जब बहुत सारी दुनिया ने नहीं किया था, ठीक है, बहुत सारी दुनिया ने तब नहीं किया था, ठीक है ना। सक्सेसिव जजमेंट्स में कोर्ट्स ने ये भी कहा है, सुप्रीम कोर्ट की बात करें, हाई कोर्ट्स की बात करें, that right of a pregnant woman to decide कि उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी कंटिन्यू करना है नहीं करना, ये उनकी राइट टू हेल्थ और राइट टू लाइफ का पार्ट है। उसी तरह से राइट टू प्रिवेसी की जो जजमेंट 2017 की थी, वहां पे भी बहुत कैटेगोरिकली मेंशन था कि whether to continue pregnancy और नॉट, ये उनका अपना अप, एक औरत का अपना खुद का अधिकार है। राइट टू लाइफ की बात आ जाती है, राइट टू प्रिवेसी की बात आ जाती है। लेकिन अभी भी बहुत एक लंबा सफ़र हमको तय करना पड़ेगा कि a long road ahead before it is recognized कि भाई a right of a person having the capacity to become pregnant to decide unconditionally, कि अनकंडीशनली वो डिसाइड कर सकें without any condition, because MTP Act में तो कुछ कंडीशंस आ जाती हैं, कंडीशनलिटीज आ जाती हैं जहां पे अपनी जहां पे आप अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन अनकंडीशनली विदाउट एनी कंडीशन आप अपनी प्रेगनेंसी को कब टर्मिनेट करना चाहते हैं, अबॉर्शन चाहते हैं, वो उस तरह का एक लीगल राइट होना अभी शायद इतनी जल्दी नहीं आएगा। बट यहाँ पे सजेशन दिया गया कि राइट टू प्रिवेसी की जजमेंट को इन्फर करके अगर ये तरीका, लीगल तरीका भी हम ढूंढ निकालते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। चलिए दोस्तों, जाने से पहले एक पीवाईक्यू। तो दोस्तों ये हिस्ट्री से रिलेटेड है। Assessment of land revenue on the basis of nature of the soil and the quality of crops, use of mobile cannons in warfare, cultivation of tobacco and red chilies. Which of the above was or were introduced into India by English, by the Britain? तो क्या सही ऑप्शन है आपने बताना है कमेंट सेक्शन में। और question frame from the editorial, right of a woman having the capacity to become pregnant must be unconditional. क्या आप इस बात से सहमत हैं? इसको क्रिटिकली इवैल्यूएट करिए 2000 शब्दों में। और use of sedition is like giving a saw to the carpenter to cut a piece of wood and he uses it to cut the entire forest itself. ठीक है, तो ये जो कोट है, ये quote is by none other than our honourable chief justice N V Ramana, ये उन्होंने कहा था, कोट किया था। तो इस कोट के ऊपर आप कमेंट करिए 200 शब्दों में। अगर आप चाहें तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में, अगर आपको 200 शब्दों में लिखना मुश्किल लगता है, 50 शब्दों में या 2 या 3 सेंटेंसेस में भी जो आप बात कहना चाहते हैं जरूर उसमें लिखिए। बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के, पार्टिसिपेटरी लगता है, वैसा लगता है कि आप आमने सामने बैठे हैं, हम बातचीत कर रहे हैं। ठीक है, कुछ ना कुछ जरूर लिखेगा इन दोनों क्वेश्चन से रिलेटेड, जो भी आपके व्यूज हैं 2 या 3 लाइन में। चलिए तो दोस्तों आज के एनालिसिस में इतना ही, मिलेंगे कल और एनालिसिस के साथ। तो आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Thank you so much, जय हिंद।